हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई जेके निटिंग चैनल देखे फ्रेंड्स यह आज हम एक टोपी बनाएंगे देखे बहुत ही ब्यूटिफुल सी कैप है न्यूबोन बेबी से लेके तीन मंत के बच्चे को अराम से आएगी इस तरह से दो कलर में मैंने बनाया है इसको रेड और बाइट में आप कोई भी दो कलर ले लीजिए जो आपको पसंदो इसमें दो तीन बटन लगेंगे तो नौ नमबर की मैं सलाइस में यूज करूंगी क्योंकि थोड़ा निसा डीला डीला इसको बना रही हूं तो इस तरह से आपने जो है इस कैप को बना करके जड़ी आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए चैनल को सबस्क्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे प प्रंट साइड यहां पर पॉमपॉम बना करके लगाए हैं और तीन बटन को मैं आपको पहले बताया है तीन बटन आपने काले लेने हैं चाहे तो आप जो है रेडिमेट आइस भी मिलती है और वह लेकर के आप यहां पर अटैज कर सकते हैं इसमें तो बहुत ही प्यारी सी कै तो चलिए फ्रेंट इसिसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस वाली देखिए इस बाली बूल से मैंने यह टोपी को बनाया है यह इस तरह से जो है पलाई बाली बूलबिसे कहते हैं तीन पलाई में यह बूल जो है आती है इस तरह से इस तरह से सिंगल धागे जो होते हैं तीन होते हैं इसमें इस तरह की बूल जो है यह दोनों जो है रेड और वाइट इस तरह से मैंने ली है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसमें मैंने जो है देखिए यहां पे जो है मैंने 64 लेकर के थोड़ा सा बॉर्डर आपने बनाना है जैसा भी आप बॉर्डर बनाना चाहते हैं उस तरीके का बना लीजिए चाहिए उल्टे उल्टे फंदों का बना लीजिए लेकिन मैंने जो है स्टार्ट मैंने डबल बॉर्डर से किया था ये दिखे डबल बॉर्डर मैंने बनाया है इसमें फंदे डबल बॉर्डर के बनाये थे उपर लेकिन मैंने एक सीधा और एक उल्टा बनाया है इस तरह से देखे simple border बनाना है इसमें एक सीधा और एक उल्टा उसके बाद जो है आपने 10 जा 12 सलाईया जो है इस तरह से सीधे तरब से सीधी और उल्टी तरब से उल्टी बनानी है तो इस तरह से इसको मैं सीधा बुन लेती हूँ फिर आगे इसका process जो है आगे वो बताऊंगी आपको हूँ कि अब देखे फ्रेंट्स हमारे पास जो है 9 2 12 सलाईया हमने बनानी है देखिए इस तरह से यह देखी दो चार श की आठ War और यह 13 वह मारे जो है यातल अल्टी साइड से आई अब हमने क्या करना है दूसरा कला करना है उसमें घ्राय से हँवन इसको इस तरह से बनाईएगा एक सलाई जो है पूरी हम इस से बना लेते हैं इस तरह से आपने बनाना है इसको तो चाहे आप जो है पूरी सलाई यहाँ तक बना लीजिए चाहे आप जो है 64 फंदे हैं हमारे पास तो 10 पंदे हम जो 10 जा 12 फंदे हम बीच में रखेंगे अगर आप 10 पंदे रखेंगे तो 27 फंदे इस तरह बनेगे 27 हमने इस तरह बनने हैं तो 64 स्टिचीज हैं हमारे पास 27 और 27 इस तरफ 10 फंदे जो है 10 स्टिचीज हम बीच में रखेंगे तो इस तरह से आप बना ओगे तो मैं आपको बना करके दिखाते हूँ देखे 27 जो स्टिचेज हैं हम इस तरफ बुनेगे उसके बाद 10 फंदे जो हैं उसके बाद में बुनने हैं देखी यहां पे कितने हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा और यह एक फंदा तो यहां पे 27 स्टीचिज हमारे यहां पे बुन गए हैं हमने बुन लिये हैं अब 10 फंदे हम यहां पे इस तरह से बुनेंगे धागे कॉपनी तरफ करेंगे इस तरह से देखें दो चार शे आठ और यह दस दस फंदे हमने बुन लिये तो अब इन 27 स्टीचिज को यहीं पे रहने देते हैं अब इसे इन 10 फंदों को हमने बुनना है दीखें इस तरह से यहां पे हमारा जो है उल्टी साइड है तो यहां पे हम सीधा बुनेंगे इसको देखिए इस तरह से एक सलाई हम पूरे फंदे सीधे बुन लेते हैं 10 यह हो गया अब यहीं से बापपा चलते हैं देखिए 10 फंदे हमने बुन लिए 2, 4, 6, 8, 10 अब देखिए यहां पे हमने कैसे बनाना है अब हम दो फंदों को इस तरह से एक बुन लिया, अब दो का एक करेंगे, दो का एक, फिर पूरी सलाई हम उल्टी बनाएंगे, इस तरह से, उल्टी हो गई, अब देखें सीधी साइड आ गई, अब यहां पे हमने एक स्टिच बुना, एक स्टिच उतारा, इन दो फंदों को इस तरह से किया, दो का एक किया, फिर हम सीधे फंदे बुनेंगे सारे, इस तरह से, फिर अब हमने यहां पे इस तरह से आए मुड़के, फिर एक स्टिच बुना और दो का एक किया, तो इस तरह से हमने घटाते हुए जाना है, जब तक हमारे पास एक स्टिच नहीं रह जाता, अब देखिए फ्रेंट्स हमारे पास तीन फंदे लास्ट में रह गया है, तीन का हम एक बना देंगे इस तरह से, और इसे यहां से इस तरह से देखें, तीन का एक बना दिया, अब हमने इस तरह से यहां पे नापके देखना है, कि हमारा जो है, यह बाला इस तरह से आ गया कि इस तरह से इसे काट दिया अब इसे तो यहीं पर चोड़ देंगे अब यहां पर देखिए यहां पर हमने यहां तक लाए थे यहां तक लाए थे इसको रेड गलर को बुनना यहां पर हमारा वाइट है अब फिर यहां पर हमने दस फंदों को उठाना है जो हमने इस तरह से इस डिजाइन वाले फंदों को हमने दसों को उठा लेना है इस तरह से एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ ना और ये लास्ट वाला हमारे पास दसमा फंदा है तो इसे हम इस तरह से उठा लेते हैं तो दस पंदे हमने उठा लिए अब इसे कॉंटिन्यू करना है और हमने इसको तब तक बुनना है जब तक कि आपकी टोपी की लंबाई जो है कंप्लीट नहीं हो जाती है तो ये वाला पॉर्शन हम इसी तरह से शोड़ देंगे जो हमने ये जो है त्री बुज बनाई है ट्र और उल्टी तरफ से उल्टा तो ये सलाई में बना करके फिर आपको दिखाती हूं कि हमने जो है न्यूबॉर्ण बेबी के लिए बना रहे हैं तो छोटी सी कैप है न्यूबॉर्ण बेबी से दो तिन मंत के बच्चे को ये अराम से आएगी आप इतने फंदों में इसे अब हमने यहां पर देखे कैसे बनाना है इसको अब इसको टोटल लंबाई जो है इसकी 6 इंचिस तक करेंगे इस तरह से आपने नाप लेना है बॉर्डर के समेत जो है बिद बॉर्डर हमने 6 इंच तक जो है बना लेना है इसको अभी हमारे पास 3 इंच हुआ है 3 इंच तक हमने इस red color से इसको बना करके complete करना है तो इसे मैं complete कर लेती हूँ फिर आगे आपको बताते हूँ अब देखिए friends हमारे पास जो है हमें 6 inch तक जो है इसकी लंबाई चाहिए देखिए इस तरह से आप देखेंगे तो 5 inch के क्रीब जो है लंबाई जो है टोपबी की हो चुकी है अब हमने इसमें क्या करना है देखिए इसमें हमने फंदो को गटाना है एक फंदा उतारा अब दो का एक करेंगे इस तरह से देखी दो का एक किया फिर 5 फंदे बनेंगे एक दो तीन चार 5, 5 के बाद फिर से हमने 2 का 1 कर देना है फिर 5 फंदे बुनेंगे देखे, 2 का 1 यहाँ पर किया 3, 4, 5 फिर 2 का 1 करेंगे तो इसी तरह से 1st row हमारी complete होगी 5 फंदे बुनने के बाद 6 और 7 फंदे को हमने 2 का 1 में बदल देना है मतलब कि हमने घटा नहीं है फंदे देखे, इस तरह से 2 फंदों को इकठे बुन करके 1 फंदा बना लेना है फिर 5 बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर 2 का 1 करेंगे फिर 5, 1, 2, 3, 4 पांच फंदे बुनने के बाद फिर 2 का हम पर 1 करेंगे फिर 5 फंदे बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर 2 को इकठा बुन के एक फंदा बना देंगे फिर नेक्स्ट पांच फंदे सीधे बुनेंगे फिर 2, 3, 4, 5 फिर 2 को इकठा बुनेंगे फिर 1, 2, 3, 4, 5 फिर नेक्स्ट दो का 1 बनाएंगे अब लास्ट में हमारे पास देखी 5 फंदे बची है तो इन पांचों को हम इस तरह से बुन देंगे सीधा सीधा अब रॉंग साइड है रॉंग साइड बारी रो जो है पूरी सिंपल बनानी है उल्टे उल्टे फंदों अब देखे फ्रेंस दूसरी बार जो है एक फंदा बनाया फिर हमने यहां पर दो का एक बनाया इस तरह से दो का एक कर दिया फिर अब चार फंदे बने जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, अब यहां पर फिर दो का एक करेंगे, तो इसी तरह से आने वाले सीधी स्लाई में तीन के बाद दो का एक करेंगे, इस तरह से हमने फंदों को गटा लेना है, देखें, तीन, और यह चार, फिर दो का एक, इस तर दो का 1, फिर 1, 2, 3, 4 फिर 2 का 1 तो इस तरह करते हुए हमने के बाद झोप दो 3 mujer के बाद पांज माहीं किरोगे और हम्म से सिर हम टीनि के बाद 2 माहीं किरेंगे फिर दो के बाद दो का एक करेंगे फिर एक के बाद एक करेंगे तो इस तरह से हमारे जो फंदे घटते जाएंगे तो लास्ट में आकर नí फिर से आपको दिखाती हूं आपने इसी तरह से इसी क्रम में घटाना है इसको अब देखे फ्रेंट्स हमने जो है सारे फंदों को गटा करके देखे इतने हमारे पास फंदे बचे हैं तो इन्हें हमने धागे को कार देना है यहां से और सुई में ले लेना है इस तरह से देखे यहां पे हमारा जो है बरकिंग बूल हमारी यहां पे है तो इस तरफ से हमने सूई में इन सभी फंदों को ले लेना है इस तरह से देखे और इसे टाइट कर देंगे ऐसे देखे यह होगा अब इन सभी फंदों को इस तरह से खिंच करके टाइट करेंगे और अब इस टोपी को हमने सिलना है यहां से लेके यहां तक तो हमने रेड कलर से सिलना है और यहां से यहां तक हमने बाइट कलर से सिलना है अब देखिए फ्रेंड्स यहां से हमने इसको सिल दिया है यहां से सिल के इसको इस तरह से सेंटर इसका निकालना है इस तरह से इस तरह से करेंगे अब यहां पे दोनों साइड में दो पॉम पॉम लगा करके इसके जो है कान की शेप इसको देंगे तो इस तरह से मैंने सुई में धागा डाल लिया है तो यह पॉम पॉम बना करके हमने यहां पे अटेच कर देनी है इस तरह से कि एक यहां पर लगा देंगे और एक हम दूसरी साइड में तो देखिए फ्रेंट्स यह हमारी टोपी जो है बिल्कुल कम्प्लीट हो चुकिया इस तरह से आपने इस यहां पर पॉंपों बना करके लगा देने हैं तो इस तरह से यहां पर तीन हम बटन अटेच करेंगे यह उसकी नोज हो जाएगी और यह उसकी आईज हो जाएगी तो इस तरह से आपने जो है काले बटन ले लेने हैं तो यहां पर इनको अटेच कर देना है तो देखिए friends हमारी टोपी बन करके बहुत ही अच्छी तरह से complete हुई है इस तरह से आपने इस टोपी को बनाना है और आप कमेंट बॉक्स में लिख करके बताईए का कि हमारी टोपी कैसी लगी आपको बहुत ही असान है बनाने में कोई भी से मुश्कल नहीं अबनाना न्यू बोर्ण बेबी से लेके तीन मंत के बच्चे को ये आराम से आएगी तो इस तरह से आपने स्कैप को रेडी करना है बना करके